नमस्कार हिम टुडे में आपका स्वागत है इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हिमाचल में जो पटवारी भरती का मामला हाइकोट पहुंचा था उसका फैसला आज आ गया है 26 नमबर 2019 को वो हाइकोट में उस पे सुनुवाई की गई तो उसका जो रिजल्ट आया है उसका जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएंगी दोस्तों गर आप नए हो तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और नोटिमिकेशन बेल भी दबा लें ताकि आपको सबसे जरूरी जानकारी सबसे पहले मिले दोस्तों पटवारी भरती मामला हाइकोट में पहुंचा था इसकी वीडियो हमने आपको दिखाई थी अब जो मामला आया है उस पे सुनवाई आज हुई है तो C.J.L. नारायन स्वामी और जस्टिस जियोतसना रिवाल दुआ कि बेंच ने आरूपों पर हिमाचल परदेश सरकार से जबाब तलब किया है आदेश दिये हैं दोस्तों बता दूं 29 नुमंबर को दुवारा इसमें सुनुआई की जाएगी जिसमें सरकार अपनी तरफ से एक रिपोर्ट पेस करेगी कि क्या गल्तियां उनसे हुई थी इस बारे में पटवारी भर्ति को लेके इसके बारे में हाई कोट की खंड़ पी सुनुआई होगी जिसमें सरकार अपनी रिपोर्ट पेस करेगी उसके बाद दोस्तों बकील बिने शर्मा है जो की कैंडिडेट थे उन्होंने बकील जो किया है वो है बिने शर्मा जी उन्हें याचिका में लगे आरोपों को कोट ने गंभीरता से लिया और सरकार से जबा तलब किया है ऐसा उन्होंने कहा है उसके बाद दोस्तों अब सरकार को याचिका में लगे आरोपों का जबाब कोट में देना होगा जो भी आरोप कैंडेट ने बिने शर्मा के थ्रू यहां पे सरकार पे लगाये थे कि पटवारी भरती में जो गरवडी हुई थी उसको ल 9 नमंबर को दोवार हम एक वीडियो अपलोड करेंगे जिसमें कि हाई कोट का फैसला सुनाया जाएगा जिसमें कि हाई कोट में जो फैसला दिया होगा उसकी जानगाई आपको दी जाएगी दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करना नभूलें